राम गोपाल वर्मा ने क्यों कहा एनटीआर को देखकर कि मैं गे बनना चाहता हूं? फिल्म आरआर के हीरो की एंट्री में कितने रुपए लगे? 40 करोड़ खर्च कर देने के बाद कमाने की कितनी है उम्मीद? आज इन्हीं सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो दोस्तों, मैं स्वागत करती हूं आप सबका हमारे YouTube channel Bollygrad Studioz में, जहां आज हम बात करने वाले हैं फिल्म RRR के सीक्वल R4 के बारे में। लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं फिल्म के हीरो यानी जूनियर NTR के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि कुछ दिन पहले ही NTR का जन्मदिन गया। राम गोपाल वर्मा जो अपने बेबाक अंदाज के लिए जाने जाते हैं, जिनके ट्वीट करने का अंदाज फैंस को काफ़ी पसंद है, तो जन्मदिन वाले दिन राम गोपाल वर्मा ने कुछ ऐसा ट्वीट किया जिससे कि उन्हीं की चर्चा चारों तरफ होने लगी। तो क्या था उस ट्वीट में? राम गोपाल वर्मा ने अपने ट्वीट में जूनियर NTR की पिक पोस्ट की जिसमें वो शर्टलेस हैं। पिक पोस्ट करते हुए उन्होंने लिखा कि आप सभी अच्छे से जानते हैं कि मैं कोई गे नहीं हूँ, लेकिन इस फोटो में आपको देखने के बाद मैं गे बनना चाहता हूँ। इस ट्वीट के बाद सोशल मीडिया यूज़र्स ने इस ट्वीट पर जमकर रिएक्ट किया और यूज़र्स ने इस ट्वीट पर NTR को जन्मदिन की बधाई भी दी। Junior NTR famous director S S Rajamouli के RRR film में नजर आने वाले हैं, जिसमें उनके साथ राम चरण तेजा भी नजर आने वाले हैं। बाहुबली के director S S Rajamouli की अगली फिल्म RRR भी नए रिकॉर्ड्स तोड़ रही है। ये फिल्म स्वतंत्रता सेनानियों की कहानी बनने वाली है, जिस फिल्म में Ajay Devgn भी एक खास भूमिका निभाने वाले हैं। इस फिल्म में Alia bhatt Ram Charan के ऑपोजिट Sita की भूमिका में नजर आने वाली है। फिल्म में Ram Charan पहली बार स्क्रीन पर नजर आने वाले हैं, जिसकी एंट्री शूट की गई है पूरे 15 करोड़ के तामझाम के साथ। मेकर्स का कहना है कि जूनियर NTR की सीन की शूटिंग तो इससे भी महंगी है। उस सीन का बजट कम से कम 25 करोड़ रुपए का है। इस फिल्म में दो ही सीन का बजट लगभग 40 करोड़ है। ये भारत की पहली ऐसी फिल्म बन गई है जिसके सिर्फ दो ही सीन में और दो ही हीरो की एंट्री पर इतना अच्छा खासा खर्चा किया गया है। इतने में तो दो अच्छी फिल्म बन सकती है। इस फिल्म की शूटिंग अभी तक हैदराबाद, पुणे, गुजरात में पूरी कर ली गई है। फिल्म की कहानी आज़ादी के पहले की है, यानी 1920 के टाइम में। फिल्म में अंग्रेज़ों के खिलाफ स्वतंत्रता सेनानी कैसे लड़ते हैं ये भी दर्शाया जाएगा। लेकिन फिल्म RRR को रिलीज़ का डेट 13 अक्टूबर मिला है। अब देखना ये है कि ये फिल्म रिलीज़ होती है या नहीं।
और ये फिल्म तेलुगु और तमिल में बन रही है, जिस फिल्म का डबिंग हिंदी और मलयालम में भी किया जाएगा। उसके साथ इस फिल्म की कहानी को दो पार्ट में दिखाया जाएगा, जिसका सेकंड पार्ट पर भी काम शुरू हो चुका है। जी हाँ, फिल्म RRR की आगे की कहानी हम R4 में देखेंगे। तो दोस्तों, आप कितने एक्साइटेड हैं इस फिल्म को देखने के लिए, ये हमें कमेंट बॉक्स पे ज़रूर लिखिएगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, हम फिर हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाज़त।